भाईयों और बैनों, दो साल बाद, चटिस गड़ के निर्माण के पचीच साल होने जा रहे हैं। चटिस गड़ युवा उर्जा से भरा हुआ है। और कहते भी हैं, चटिस गड़िया सबले बढ़िया। साथियों, अगले पचीच साल चटिस गड़ के विकास के लिए बहुत ही एहम है। लेकिन चटिस गड़ के विकास के सामने एक बहुत बड़ा पंजा दिवार मनके खड़ा हो गया है। यह कॉंग्रेस का पंजा है। यह पंजा आप से आपका हक छीन रहा है। कॉंग्रेस का पंजे ने ठान लिया है कि वो चटिस गड़ को लूट-लूट करके बरबाद कर देगा। साथियों गंगा जी की जूठी कसम खाने का पाप कॉंग्रेस ही कर सकती है। याद किजिए गंगा जी को साक्षी मान कर इनों ने एक गोशना पत्र जारी किया था। दावा किया था कि दास दिन के भीतर ये कर देंगे, भोग कर देंगे। तब कॉंग्रेस ने बड़ी-बड़ी बाते की थी। लेकिन आज उस गोशना पत्र की याद दिलाते ही कॉंग्रेस की यादास ही चली जाती है। साथियों, कॉंग्रेस के जूट इनके फरेब की पोल खोलने के लिए इनके एक बादे की आद में आपको जरूर दिलाना चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि 36 गड़ की माताए, बैने, बेटियां इस बात को जरा गौर से सुने। तब 36 गड़ से जो 36 वादे कॉंग्रेस ने किये थे, उन 36 वादों में से एक था कि राज्य में शराब बंदी लागू की जाएगी। कहां ये भी था कि जो अनुसुचिल छेत्र है, वहां ग्राम सभाओं को शराब बंदी का अधिकार दिया जाएगा। अब पांच साल होने को है, और सच्चा ये है कि कॉंग्रेस ने 36 गड़ में हजारों करोड रुपिये का शराब गोटाला जरूर कर दिया है। और इसकी पूरी जानकारी अखबारों में भरी पड़ी है। यानि कॉंग्रेस ने 36 गड़ की माता और बैनों से दोखा किया। 36 गड़ से दोखा किया।